हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Nidhi Family vlogs में। तो एक बार फिर से मैं हाजिर हो गई हूँ आपके लिए लेकर बहुत ही कमाल के tips and tricks. देखिए, घर का काम तो हम सभी करते हैं, लेकिन उन्हें अगर कुछ tips and tricks के साथ किया जाए तो काम हमारे इजी हो जाते हैं और काफ़ी अच्छे तरीके से हो जाते हैं। तो ऐसे ही यूजफुल टिप्स और ट्रिक्स के साथ वीडियो को शुरू करते हैं। तो फर्स्ट टिप है यहाँ पर बादाम को लेकर। देखिए, कई बार हम काफ़ी सारे बादाम लेकर आ जाते हैं और उन्हें इस तरीके से किसी कंटेनर में भर के रख देते हैं, तो बादाम हमारे ख़राब ना हो, लंबे समय तक हम उनका यूज कर सके। उसके लिए हम क्या करेंगे, हम लेंगे यहाँ पर एक चम्मच चीनी और उसे बादाम के डब्बे में डालकर अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। इससे क्या होगा कि बादाम हमारे कभी भी ख़राब नहीं होंगे। आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भरकर इनको चाहे तो फ्रिज में रखिए या फिर बाहर भी रख सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट टिप क्या है वो भी देख लेते हैं। दोस्तों, जब भी हम खाना बनाते हैं, चाहे वो कुकर हो या फिर पतीला हो या फिर किसी कढ़ाई में खाना बनाएं, तो हम क्या करते हैं कि जो हमारा गैस का फ्लेम होता है उसे हम फुल करके छोड़ देते हैं। कई बार हम सोचते हैं कि खाना हमारा जल्दी बन जाएगा या फिर जैसे दूध है वो जल्दी गर्म हो जाएगा, लेकिन इस ऐसा करने से जो फ्लेम है हमारी वो काफ़ी सारी बाहर बर्तन के तले से निकलती रहती है और वो जो गैस है हमारी वो वेस्ट होती रहती है। तो हमें ऐसा नहीं करना है, हमें जो फ्लेम है वो बर्तन के तले तक ही रहे, उतना ही उसको रखना है। ऐसा करने से हमारी गैस की तो बचत होगी, साथ ही जो हमारा सिलेंडर है वो भी ज़्यादा दिनों तक चलेगा। नेक्स्ट टिप है साड़ी को लेकर। दोस्तों, इस तरह की जो हैवी बॉर्डर वाली साड़ियाँ होती है तो कई बार क्या होता है कि जब हम इनमें सेफ्टीपिन को लगाते हैं तो कई बार सेफ्टीपिन लगाने में हमें काफ़ी मुश्किल होती है। सेफ्टीपिन हमारा जो होता है वो आसानी से इनसे पार नहीं होता है। तो देखिए, सेफ्टीपिन को हम इसमें लगाएंगे तो ये लगाने में हमें काफ़ी मुश्किल हो रही है, ये आसानी से इससे पार नहीं हो रहा है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हमें लेना है साबुन। कोई भी बाथिंग सोप आप ले सकते हैं, आप चाहे तो छोटे-छोटे जो साबुन के टुकड़े होते हैं उनका भी यूज कर सकते हैं। तो देखिए, सेफ्टीपिन को हमने साबुन में इस तरीके से चुभोया है। उससे करने से क्या होता है कि जो सेफ्टीपिन होता है हमारा वो स्लिपरी हो जाता है और आसानी से हमारी साड़ी के जो हैवी बॉर्डर होते हैं उनसे पार हो जाता है। तो यह है ना काफ़ी अच्छी ट्रिक। तो ठीक उसी तरीके से यहाँ पर मेरी जो अगली टिप है वो भी मोटे कपड़े जो जैसे जीन्स के होते हैं, पैंट होती है, तो उनमें भी जब हम कई बार सेफ्टीपिन लगाना चाहते हैं तो सेफ्टीपिन ईजिली लग नहीं पाता है। और कई बार जो हमारी सुई होती है, जैसे हमें बटन वगैरह लगाना होता है ना, तो वो भी सुई जो हमारी होती है वो इनसे आसानी से पार नहीं होती है और हमें काफ़ी परेशानी होती है। तो यहाँ पर भी हम इसी तरीके का यूज करेंगे। सेफ्टीपिन अगर हमें लगाना हो या फिर हमें सुई से बटन वगैरह लगाना हो तो हम क्या करेंगे, साबुन में एक बार उसको डालेंगे। उससे क्या होता है कि वो काफ़ी स्लिपरी हो जाते हैं और आसानी से हम उन्हें मोटे कपड़े में उनका यूज कर सकते हैं। मेरी नेक्स्ट टिप है फ्रिज को लेकर। दोस्तों, कई बार आपने देखा होगा कि जब कभी हमें बर्फ़ की ज़रूरत पड़ती है और हम फ्रीज़र में से आइस ट्रे को निकालने जाते हैं तो वो कई बार चिपक जाती है तो हम उसको मुश्किल से छुड़ाते हैं या फिर कई बार हमें फ्रीज़ को बंद करना पड़ता है तो कुछ देर बाद फिर हम उसको निकालते हैं। तो ऐसा ना हो, उसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए जब कभी भी हम आइस ट्रे को बर्फ़ जमाने के लिए रखें तो हमें क्या करना है कि हमें इस तरीके का कोई भी मोटी पॉलीथीन को ले लेना है और उसे हमें फ्रीज़र के अंदर आइस ट्रे जो हमारी होती है उसके नीचे रख देना है। उससे क्या होगा कि जो आइस ट्रे है हमारी वो कभी भी हमारे फ्रीज़र में चिपकेगी नहीं, हम ईजिली उसको निकाल पाएंगे। तो एक बार आप इसे ट्राई करके देखिएगा। ये देखिए इस तरीके से इसको हम रख देंगे तो जब कभी भी हमें बर्फ़ की ज़रूरत होगी आइस ट्रे को हम बाहर निकालेंगे, वो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी और हम बड़ी ही आसानी से उसको निकाल पाएंगे। तो I hope आपको ये ट्रिक पसंद आया होगा। नेक्स्ट टिप है चाकू को लेकर। किचन में देखिए चाकू का यूज़ तो हम सभी करते हैं, लेकिन इनका यूज करते करते क्या होता है कि इनकी जो धार होती है वो कम हो जाती है और जब भी हम इनसे कुछ काटते हैं तो उसे आसानी से हम काट नहीं पाते हैं या फिर यूज करते करते कई बार इनमें जंग आ जाता है। तो हम क्या करेंगे, देखिए हम ले लेंगे एक बर्तन में यहाँ पर राइस और इस तरीके से हम जितने भी हमारे चाकू है उसे हम इसमें डालकर रख देंगे और चावल के अंदर हमें चाकू को इस तरीके से चलाना है। उससे क्या होगा कि थोड़ी ही देर में हम देखेंगे कि जो चाकू की धार है वो वापस से काम करना शुरू कर देती है। तो हमें छोटी-छोटी चीज़ों के लिए मार्केट नहीं भागना पड़ेगा, हम घर में ही अपने काम आसानी से कर सकते हैं। तो मेरी नेक्स्ट आइडिया है, देखिए हम सभी के घर में ये इस तरह की मेजरमेंट वाली पट्टी या स्केल जो भी आप बोलते हैं ये हम सभी के पास होती है। तो इसके ऊपर कुछ निशान होते हैं, नंबर होते हैं, लेकिन जब हम इसका यूज करते हैं तो ये मिट जाते हैं। तो अगर ये नंबर्स ना हो तो फिर हम इसका यूज ही नहीं कर पाएंगे। तो इसके जो नंबर है वो सेफ रहे, हमारी पट्टी अच्छे से हम इसका यूज कर सके, उसके लिए हम क्या करेंगे, हम इसके पीछे वाली साइड इस तरीके से देखिए टेप को लगा देंगे और उसको लगाने के बाद हम जब इसका यूज करेंगे तो इसके ऊपर जो निशान है, जो नंबर है वो सुरक्षित रहेंगे और हम आसानी से इसका यूज कर सकते हैं, वो बिल्कुल भी मिटेंगे नहीं। तो देखिए है ना ये कमाल की ट्रिक। नेक्स्ट टिप है नेल्स पेंट को लेकर। दोस्तों हमारे पास कई सारी नेल्स पेंट जमा हो जाती है, हम एक के बाद एक खरीदते रहते हैं लेकिन हम सबका यूज नहीं कर पाते हैं। तो कई बार क्या होता है कि जब ये पुरानी हो जाती है या ज़्यादा समय तक हम इनका यूज नहीं करते तो ये रखे रहने की वजह से इस तरीके से देखिए जब हम इनका खोलते हैं तो इनकी जो ये कैप होती है वो अलग से निकल जाती है। तो इस ऐसा ना हो इसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर हम ले लेंगे टेप और टेप को इस तरीके से फोल्ड करने के बाद हम हमारी जो ये नेल्स पेंट की कैप है, इसमें हम अंदर की साइड इसको फिक्स कर देंगे और इसके बाद हम इसे, ये जो नेल्स पेंट की बोतल है इसके ऊपर इस तरीके से लगा देंगे और इसको एक बार बंद कर देंगे। उसके बाद ये क्या होगा कि अंदर की साइड जो हमने टेप फिक्स की है वो इस कैप में अच्छे से चिपक जाएगी। अब जब हम इसको खोलेंगे तो ये देखिए कितने अच्छे से इसमें ये फिक्स हो जाती है और आसानी से खुल भी जाती है। तो इस तरीके से अगर हम ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स का यूज करेंगे तो काम हमारे काफ़ी आसान हो जाते हैं और जल्दी हो जाते हैं। मेरी नेक्स्ट टिप है दोस्तों, ये देखिए जब हम शार्पनर और इरेजर लेकर आते हैं तो हम इरेजर का और शार्पनर का तो यूज़ कर लेते हैं, लेकिन इसके जो ये खाली रैपर होते हैं, ये कवर होते हैं, इनको हम वेस्ट समझ के फेंक देते हैं। लेकिन आज हम क्या करेंगे, इनको हम फेंकेंगे नहीं, इनका हम यूज करेंगे। तो देखिए हमारे पास इस तरह के जो इंच टेप होते हैं और ये हमारे पास जैसे मोबाइल चार्जर और ये ईयरफोन वगैरह होते हैं ना, तो अगर हम इन चीज़ों को इनके अंदर डालकर इस तरीके से रख देंगे तो जो चीज़ें हमारी वो भी ऑर्गेनाइज रहेगी और हमारे जो खाली रैपर होते हैं जिनको हम फेंक देते हैं उनका भी हम इस तरीके से यूज कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हम वेस्ट चीज़ों का भी यूज कर लेते हैं और हमारा यहाँ पर ये देखिए कबाड़ से जुगाड़ हमने कर लिया है। तो इनको फेंकने की बजाय अगर हम इनका इस्तेमाल करें तो ये देखिए हमारा ये एक ऑर्गेनाइज़र बनके तैयार हो जाता है। दोस्तों मेरी कोई भी टिप अगर आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thanks for watching.